hay friend, sahara kitchen में आपका स्वागत है। अरबी के पत्ते की पकौड़ी तो आप बहुत खाएंगे, लेकिन एक बार हमारे बताए हुए तरीके से अरबी के पत्ते की सब्जी बना के देखिए, खाने में बहुत ही लाजवाब लगेगा। यकीन मानिए, ऐसा अगर बना के अपने घर वालों को खिलाएंगे तो सब लोग आपकी तारीफ़ करेंगे और अंगुलियाँ चाट चाट के खाएंगे। तो ये अरबी के पत्ते जो है इस सीज़न में बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तो देर किस बात की, बनाइए झटपट में और खाइए। ऐसा ही बनाने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए ऐसा ही बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अरबी के पत्ते की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे एकदम ताज़ा मैंने अरबी का पत्ता लिया है और पत्ते को अच्छे से मैंने साफ़ करके धो लिया है। आप लोग देख सकते हैं कि एकदम ताज़ा पत्ता है। आप कोई भी पत्ते की बना सकते हैं, छोटा या बड़ा हो। अब इसको हम साइड में रखेंगे। एक कटोरा मैंने लिया है बड़ा वाला, इसमें मैंने एक कटोरा चने का बेसन लिया है। और ये देखिए ये है चावल का आटा जिसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। थोड़ा सा कम है, एक कटोरा से कम ही लेना है एक कटोरा से। और यहाँ पे देखिए चार से पाँच गांठ लहसुन जिसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक इसमें हमें डालना है स्वाद के अनुसार। और ये देखिए ये है आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से फेंट लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें फेंट लेना है, ना ही एकदम गाढ़ा रखना है और ना ही एकदम पतला रखना है। तो यहाँ पे मैंने फेंट लिया है, आप लोग देख सकते हैं इस तरह से होनी चाहिए। तो यार गाइस हम आपको हाथों से भी दिखा दे रहे हैं, ये देखिए इस तरह से होनी चाहिए, ना एकदम गाढ़ा और ना ही एकदम पतला रखना है। अगर पतला रहेगा तो जब इसको हम अरबी के पत्ते पे रखेंगे तो चिपकेगा नहीं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है अरबी के पत्ता। ये देखिए आप चाहें तो इसको किसी थाली के ऊपर या परात के ऊपर रख के लपेट सकते हैं, मतलब इसको बेसन ऐसा लगा सकते हैं। तो एक एक पत्ता लेके हम इस तरह से चारों तरफ बेसन को अच्छे से लगा लेंगे और इस तरह से पत्ता हम बिछाते जाएंगे, फिर इसके ऊपर बेसन लगाते जाना है। तो यहाँ पे इस तरह से सब बेसन को पत्ते के ऊपर हमें लगा लेना है। आप लोग देख सकते हैं, आपके जैसे मतलब बहुत से लोग मोटा बनाते हैं, बहुत से लोग पतला बनाते हैं, तो ना ही इसको मोटा रखना है और ना ही एकदम पतला, मतलब मीडियम में रखना है। तो यहाँ पे सब पत्ते को मैंने बिछा के इस तरह से बेसन को लगा दिया है अच्छे से, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से लगाने के बाद अब हमें क्या करना है, फोल्ड करना है। तो ये देखिए यहाँ से हमें उठाना है पत्ते को और यहाँ से मोड़ के इस तरह से फोल्ड कर देना है। फिर इसके ऊपर इस तरह से बेसन लगा लें ताकि अच्छे से चिपक जाए। दोनों तरफ इस तरह से फोल्ड करना है, फिर इसको बेसन लगा लेना है। और यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर भी इस तरह से बेसन लगा ले ताकि अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पे देखिए चिपकाने के बाद अब हमें इस तरह से रोल बनाना है। तो इस तरह से हम अच्छे से इसको हाथों से एकदम टाइट हाथ रख के इसको एकदम आ, रोल अच्छे से बना लेना है ताकि ये खुलने ना पाए। आप लोग देख सकते हैं यहाँ से इस तरह से दोनों साइड से अच्छे से इसको लपेट लेना है। फिर यहाँ पे हो गया है तैयार, आप लोग देख सकते हैं। इसी तरह से हमें बना के तैयार करना है और बेसन को अच्छे से इसमें लगा लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने रख दिया है एक प्लेट में और प्लेट में रखने के बाद इसे हमें कट करना है। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दिया है उसको गर्म होने के लिए, तब तक हम इसको कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हम इसे चाकू से कट कर रहे हैं और इतना बड़ा पीस इसमें हम काट लेंगे इसको। आप चाहें तो छोटा या बड़ा पीस इस मतलब पतला या मोटा कर सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन मीडियम में ही रखना है। तो यहाँ पे मैंने काट लिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रख के आप लोग देख सकते हैं कि रिफाइंड ऑयल मैंने डाल दिया है और गर्म होने के बाद एक एक करके हम इसमें पकौड़े को डाल देंगे। तो जिस तरह से मतलब तावा पे आप चाहें तो इसको फ्राई कर सकते हैं या कढ़ाई में, लेकिन कढ़ाई में बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो यहाँ पे सबको मैंने डाल दिया है और भी हमें लपेटना है तो उसको हम लपेट लेंगे। पहले हम इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे, फिर पलट देंगे इस तरह से। नीचे हल्की सी जब सिक जाए तो इसको पलट देना है और मीडियम आंच पे इसको पका लेना है। तो इसको आप चाहें तो कवर करके भी पका सकते हैं, बहुत ही जल्दी से ये मतलब फ्राई हो जाएगा। अगर नहीं पकाना है आपको कवर करके तो भी ठीक है, हम इसको कवर करके नहीं पका रहे हैं। तो देखिए रिफाइंड ऑयल डालने के बाद ये जो है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप लोग देख सकते हैं एकदम खाने का लायक हो गया है। आप चाहें तो इसको ऐसा ही खा सकते हैं, ये भी बहुत ही अच्छा लगता है। बस दस मिनट लगता है फ्राई करते समय और फ्राई हो गया है। उसके बाद हम इसको निकाल देंगे। अब निकालने के बाद जो बाकी का है मैंने लपेट लिया है उसको डाल के हम इसमें फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड में मैंने पलट के फ्राई करने के बाद निकाल दिया है और कढ़ाई जो है मैंने रख दिया है, गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप जो तेल खाते हैं वो डाल सकते हैं। आधी चम्मच डाल देंगे इसमें जीरा, दो तेज़पात। आप चाहें तो इसमें सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसका कलर जो है बहुत ही अच्छे से चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। तब इसमें हम डाल देंगे दो प्याज बारीक कटा हुआ और प्याज डालने के बाद मीडियम आंच पे इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है, हमें गोल्डन ब्राउन करना है। तो ये देखिए जिस तरह हमें प्याज चाहिए उस तरह प्याज जो है भुना गया है। तब इसमें हम डाल देंगे दो गांठ लहसुन पिसा हुआ, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इसको अच्छे से चला के मिला लेंगे और मीडियम आंच पे मसालों को भून लेना है। मसाला जो है जब तक भुने तब तक इसमें से तेल ना छोड़ दे। तो मसाला आप देख सकते हैं कि तेल छोड़ना शुरू हो गया है और यहाँ पे मसाला बहुत ही अच्छे से भुना गया है। तब इसमें हम पानी डाल देंगे। पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर इसको अच्छे से मिला लेंगे। और पानी हम अपने खर्चे के हिसाब से डालेंगे, आप अपने खर्चे के हिसाब से पानी डालिएगा। तो देखिए इस गिलास से मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है इसमें।
अब इसको हमें कवर करना है, कवर करके छोड़ देना है जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक। तो यहाँ पे उबाल आ गया है, तब इसको हम क्या करना है, ये देखिए जो मैंने अरबी के पत्ते की पकौड़ी बना के रखा हुआ था इसमें हम सबको डाल देना है। और डालने के बाद इसको इस तरह से मिला लें ताकि ये अंदर चला जाए। उसके बाद हमें इसको कवर करके बस पाँच मिनट के लिए पका लेना है। पाँच मिनट होने के बाद गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसका ढक्कन हटाया मैंने। वाह, एकदम लाजवाब बनके तैयार हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा बना है। तो इस तरीके से आप भी गर्मा गर्म बनाइए अरबी के पत्ते की पकौड़ी बना के सब्जी, खाने में एकदम लाजवाब लगेगा। रोटी, पराठा, पूरी या चावल के साथ आप इसको भरपेट खा सकते हैं। तो ये अरबी के पत्ते की सब्जी बनाने का तरीका आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।